हेलो चिल्ड्रन, कैसे हैं? सब अच्छे हैं? हम भी अच्छे हैं, आप भी अच्छे रहिए। स्टार्ट करें अपना, आगे बढ़ें। बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में मैंने मोनेरा किंगडम शुरू किया था, उसका एक पार्ट कर लिया था, इंपॉर्टेंट पार्ट था, मैंने बताया था लास्ट क्लास में। आर्की बैक्टीरिया याद आया, जो एंशिएंट टाइप के बैक्टीरिया थे ना, उसके तीनों टाइप्स हम डिटेल में कर चुके हैं, पढ़ के रखना इंपॉर्टेंट है। Thermo acidophiles, halophiles and one more, बताइए कौन सा? थर्मो एसिडोफिल्स, मिथेनोजेंस, तो वो तीनों। अब दूसरी मोनेरा का बड़ा पार्ट जो हमें पढ़ना है, that that is eubacteria, also called as true bacteria. क्या बोलते हैं इनको? Eubacteria, also called as true bacteria. So these are the real bacteria, और बहुत हैं ये, मतलब पूरी अर्थ पे ये बैक्टीरिया हर हैबिटेट में भी ये भी मिलते हैं और आ, सब जगह पाए जाते हैं। Even inside our body, in our buccal cavity, everywhere they are found, उनके टाइप्स मिलते हैं। मैं शुरू करूँ you bacteria, उससे पहले उसकी थोड़ी सी हिस्ट्री अपन करेंगे, पता होना चाहिए। They are very minute members of eubacteria. The true bacteria are very minute. You all know microscopic bacteria हम नेकेड आई से नहीं देख सकते। यूनिसेल्यूलर, एक सेल वाले। प्रोकैरियोटिक, क्योंकि हम मोनेरा किंगडम पढ़ रहे हैं तो उसकी बेसिक कैरेक्टर ही है कि all are prokaryote, cell type is prokaryotic microbes. First eubacteria के मेंबर्स फर्स्ट ऑब्जर्व बाय, मैं दूसरे पेन इंक से करती हूँ, first observe by Anton van Leeuwenhoek in sixteen seventy five. पहली बार इन्होंने देखा था बैक्टीरिया को, उनने अपने बनाए हुए एक माइक्रोस्कोप में सबसे पहले कहाँ, किस में देखा था? इन रेन वाटर, जो बारिश का पानी होता है उसमें उन्होंने सबसे पहले बैक्टीरिया को ऑब्जर्व किया था, एंटोन वैन ल्यूवेनहॉक। फिर बैक्टीरिया के बारे में पढ़ते हैं तो इनका नाम भी आता ही है, लुइस पाश्चर। लुइस पाश्चर जो थे, इन्होंने बैक्टीरिया की टू स्टडी, इन्होंने बैक्टीरिया की स्टडी की और डेवलप्ड क्या क्या, culture techniques and sterilization method. आप दूध को गर्म करते हैं उसको पाश्चराइजेशन में पढ़ाऊंगी, क्या बोलते हैं पाश्चराइजेशन। ये economic importance of eubacteria में पढ़ाऊंगी कि दूध को आप देखते हैं, जब दूध की थैली आती है काट के मम्मी या घर में कोई भी गर्म करता है अप टू ऑप्टिमम टेम्परेचर, उसका एक टेम्परेचर, इसका मतलब दूध में बैक्टीरिया नहीं लगेंगे, दूध खराब नहीं होगा। सो, ये मेथड ऑफ स्टरलाइजेशन और भी जगह सिर्फ मिल्क का ही नहीं, बहुत सारी चीज़ों का स्टरलाइजेशन मेथड की जो बैक्टीरिया जहाँ लगे नहीं तो किस टेम्परेचर पे स्टरलाइजेशन होना चाहिए, वो पूरी टेक्निक बताई थी लुइस पाश्चर ने। और उन्होंने कल्चर टेक्निक्स भी बताई थी। कल्चर टेक्निक मतलब बैक्टीरिया को अगर लैब में ग्रो करना है तो हम क्या कल्चर मीडियम ले, कैसे उनको ग्रो करें, ये सब भी लुइस पाश्चर ने काफ़ी कुछ बताया था। इसलिए उनको बोलते हैं father of modern microbiology. Father of modern microbiology कौन है, कौन थे? Louis Pasteur. Then next one more important name, Robert Koch. Robert Koch भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रॉबर्ट कॉक या रॉबर्ट कोच। इन अठारह सौ बयासी उन्होंने पहली बार बैक्टीरिया को कल्चर करा। He cultured bacteria for first time और discovered tuberculosis bacteria. T B is tuberculosis बीमारी, उसका जो बैक्टीरिया है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्युलाई नाम है। इसको पहली बार डिस्कवर किया टीबी के बैक्टीरिया को, और उन्होंने फर्स्ट टाइम बैक्टीरिया को कल्चर भी किया। तो ये दोनों काम रॉबर्ट कोच ने किया, और ये काम करने से उन्होंने कुछ बातें बताई, तो उनके नाम पे जो बैक्टीरिया से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स बताए तो उनको बोला गया कोच या कॉक्स पॉस्टुलेट्स, कॉक्स पॉस्टुलेट्स, ठीक है। सो उन्होंने जो बातें बताई कॉक्स पॉस्टुलेट या कोच पॉस्टुलेट्स बोला गया, ठीक है। Germ theory of disease, germ theory of disease आगे हम डिटेल में पढ़ेंगे किन्होंने दी थी, वही लुइस पाश्चर ने। तो ये थोड़ी सी हिस्ट्री है when we are starting eubacteria, जो कि आपको ये कुछ नेम्स रिलेटेड विद बैक्टीरिया पता होने चाहिए, जैसे Anton van Leeuwenhoek, Louis Pasteur and Robert Koch बोले, कॉक बोले, one and the same thing, ठीक है। So this was about the history. Now before we move further, there is one thing I want to tell you. Have you heard, आप लोगों ने सुना है ग्राम स्टेनिंग? क्या ग्राम स्टेनिंग? तो एक साइंटिस्ट थे हैंस क्रिश्चियन Gram, scientist का नाम है ये। उन्होंने दुनिया में जितने बैक्टीरिया, बहुत ध्यान से सुनिए, this is very important concept, ये लर्न हो जाएगा तो आप कभी भी कंफ्यूज नहीं होंगे। Gram Christian Hans Christian Gram या क्रिश्चियन हैंस ग्राम, उनने साइंटिस्ट हैं, इन्होंने सारी दुनिया में जो बैक्टीरिया पाए जाते हैं उनको कलर किया, उनको डाई किया, और वो जो डाई था वो उन्होंने खुद बनाया, वो टेक्निक उन्होंने खुद बनाई, इसलिए उस टेक्निक को बोलते हैं ग्राम स्टेनिंग। और ये बताया कि दुनिया में जितने बैक्टीरिया हैं, you bacteria के मेंबर्स हैं, वो सब या तो ग्राम पॉजिटिव हैं या ग्राम नेगेटिव हैं। सारे you bacteria के बैक्टीरिया या तो ग्राम पॉजिटिव हैं या तो ग्राम नेगेटिव हैं। किस बेसिस पे? ग्राम स्टेनिंग पे। और ये स्टेन, ये बैक्टीरिया को डाई या कलर करने का तरीका, जो टेक्निक थी वो उन्होंने बनाई थी। सो, अपन को प्रॉपर स्टेप्स पता होने चाहिए ग्राम स्टेनिंग के। जेड जेड डालिए, क्वेश्चन आ सकता है। सो, क्या है gram staining? We will start now. एक स्लाइड पे क्या ले लिया? Bacterial smear. अब now what is smear? अपनी जब भी कभी पता करना हो कि बैक्टीरिया एक स्लाइड पे लेना हो तो सबसे कन्वीनियंट जगह होती है, जैसे आपकी टंग, बकल कैविटी में बहुत बैक्टीरिया, मैंने बोला ना बॉडी के अंदर भी पाए जाते हैं। सो टंग पे या आपकी बॉडी की कहीं, तो सबसे ईजीएस्ट होता है टंग पे स्लाइड को ऐसे घिस दिया तो बहुत सारे बैक्टीरिया आ जाएंगे। तो उसको क्या बोलते हैं, उसको थोड़ा सा हल्का सा सुखाया, थोड़ा सा हल्की हीट दी, जब हल्की हीट दी तो वो क्या चिप बैक्टीरिया वहाँ पर फिक्स हो गए स्लाइड पे, उसको बोलते हैं बैक्टीरियल स्मीयर। अब इसके ऊपर जो फर्स्ट स्टेप है वो क्या, stain the bacteria with crystal, very important, violet. ये ग्राम का स्टेन है, crystal violet. For how much time? Thirty seconds. कितने देर के लिए? पहला स्टेप। फिर इसको हमने इसके ऊपर क्या डाल दिया, crystal violet for sorry for how much time? For thirty seconds. तीस सेकेंड के लिए डाल के रखा रहा। How much time? For thirty seconds. अब जब ये डाला उसके बाद second step, rinse with Water, again rinse with water for five seconds. हमने सबसे पहले स्लाइड के ऊपर क्रिस्टल वायलेट डाला, फिर उसको पाँच सेकेंड पानी से धो दिया। फिर पुट पोटेशियम आयोडाइड और आयोडीन सॉल्यूशन। अब क्या डाला? Iodine solution. उसके बाद for how much time? For thirty seconds. फिर डाला for how much time? Thirty seconds. क्या डाला? पोटेशियम आयोडाइड बोलो या आयोडीन सॉल्यूशन। तो क्या हो गए? Bacteria were fixed fixed with stain and and all became became violet or purple in color. सब कौन से कलर में आ गए? आइदर वायलेट और पर्पल। सो उसके बाद क्या डाला? फिर से बताती हूँ। बैक्टीरियल स्मीयर के ये टेक्निक इसी सीक्वेंस में फॉलो होगी। बैक्टीरिया को के ऊपर क्या डाला? क्रिस्टल वायलेट, कितनी देर तक? थर्टी सेकेंड्स तक। फिर धो दिया पाँच सेकेंड पानी में। फिर उसके ऊपर पोटेशियम आयोडाइड या आयोडीन सोल्यूशन डाला तीस सेकेंड तक, एक मिनट से तीस सेकेंड तक। तो बैक्टीरिया जो भी स्मीयर पे जितने बैक्टीरिया थे वो सबका कलर क्या, ऑल टर्न्ड इनटू, सबने स्टेन या कलर ले लिया, they turned into violet या पर्पल कलर का। Now the third step I will write here, the third step I will be writing here, put all the put या क्या आप एक ethyl ninety percent ethyl alcohol से हम उसको वॉश करेंगे। Wash them with with ninety percent ethyl alcohol again for thirty seconds. One minute से थर्टी सेकेंड्स तक, वन मिनट से थर्टी सेकेंड्स तक हम उन सारे पर्पल बैक्टीरिया को we will wash them with ninety percent alcohol, ठीक है, with ninety five ninety five percent, ninety to ninety five percent, कहीं नाइन्टी लिखा रहता है, कहीं ninety five percent ethyl alcohol, कुछ भी दोनों ही राइट है, नाइन्टी टू नाइन्टी फाइव के बीच में होता है ये इथाइल अल्कोहल से सारे पर्पल बैक्टीरिया को वॉश किया। अगेन नेक्स्ट स्टेप, रिंस, फिर धोया विद वाटर फाइव सेकेंड्स, फिर धो दिया पूरे, फिर वॉश किया पानी से, तो एक्स्ट्रा जो भी अल्कोहल है वो निकल गया, ठीक है। Now the rinse with water कर दिया। अब हमको दो पूरे स्मीयर पे दो, तो I will draw the slide and I will show it to you. ये पूरे बैक्टीरिया थे, तो कुछ तो कैसे कलर के हो गए, कुछ तो कैसे कलर के हो गए, पर्पल रहे, और कुछ कलरलेस हो गए। कुछ क्या हो गए, I will show you with the colour, with the exact colour. मैं आपको दिखाती हूँ एग्जैक्ट कलर से कैसे होगा। सो, कुछ तो कैसे रह गए, पर्पल ही रह गए, और कुछ कलरलेस हो गए। So I will draw some remained purple और वायलेट कलर्ड, ठीक है, एंड अदर्स धोने, इससे धोने के बाद कलरलेस रहे, नो कलर। ऐसे दो टाइप के बैक्टीरिया के ग्रुप मिले। तो जो पर्पल कलर्ड थे उनको बोला गया ग्राम पॉजिटिव। क्या बोला गया उनको? Gram positive. और जो कलरलेस रहे, कलरलेस रह गए उनको क्या बोला गया? Gram negative. तो ग्राम ने यही टेक्निक बनाई थी कि जितने you bacteria हैं अगर वो पर्पल कलर रिटेन करते हैं तो ग्राम पॉजिटिव क्या दे रिटेन्ड, वो धुला नहीं, वो गायब नहीं हुआ, रिटेन्ड पर्पल कलर। ये आप लिख लीजिए, मिलेगा नहीं इस तरीके से। So first step, second step, और इसके हर स्टेप के बाद यहाँ मैं ऐड कर दूं, it is always rinsing with water, पांच सेकेंड, तो एक्स्ट्रा जो भी है, स्टेन हो, अल्कोहल हो, वो वो निकल जाए, एक्स्ट्रा जो भी है वो निकल जाए। Okay, so rinse with water. Now wash them with ninety five percent हो गया, अगेन रिंसिंग है, तो हमको दो ग्रुप में बैक्टीरिया, उसी पूरे टोटल में दो टाइप के bacteria, one which took the stain gram positive, one without colourless, that is they did not take the stain, वो क्रिस्टल वायलेट स्टेन नहीं लिया तो वो क्या कहलाए, ग्राम नेगेटिव। अब ये क्यों ऐसा हुआ ये हम आगे देखेंगे, क्यों ये खूबी होती है बैक्टीरिया के सेल वॉल की। मतलब बैक्टीरिया में जो ग्राम पॉजिटिव की सेल वॉल है, मतलब कौन से ग्राम पॉजिटिव, उनकी जो सेल वॉल है ग्राम पॉजिटिव की, वो मैं आपको डिटेल में बताऊंगी, लेकिन अभी मैं बता देती हूँ। वो बैक्टीरिया की cell wall is quite thick, बहुत मोटी सेल वॉल होती है, ठीक है। वहीं ग्राम नेगेटिव की जो सेल वॉल होती है वो इतनी मोटी नहीं होती, it is not quite thick. अब डिटेल में बताऊंगी क्या चीज़ उसको थिकनेस देती है इधर ग्राम पॉजिटिव को। और ये है मेम्ब्रेन अंदर, तो ये मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन, बैक्टीरिया की membrane. So this thick cell wall, ये जो पोर्शन है थिक सेल वॉल जो है उसमें क्या होता है, क्रिस्टल वायलेट और फिक्सिंग, मतलब फिक्सेशन क्या कौन कर रहा है, आयोडीन सोल्यूशन, फिक्सेशन कौन, तो क्या होता है क्रिस्टल वायलेट और आयोडीन दोनों एक कॉम्प्लेक्स बनाते हैं और यहीं पर ठहर जाते हैं सेल वॉल में। कहाँ ठहर जाते हैं, वो सेल वॉल में ठहर जाते हैं इधर। वो स्टेन जो है वो पोटेशियम आयोडाइड के डालने से फिक्स हो जाता है, मतलब वो धुलता नहीं है, वो फास्ट हो जाता है। तो फिक्सिंग के लिए पोटेशियम आयोडाइड कॉम्प्लेक्स बना लेता है और इसको यहीं पर जमा, इसलिए पानी से धो दो चाहे इथाइल अल्कोहल से धो दो, ये कभी भी जाता नहीं है। जबकि इसमें क्योंकि पतली छोट पतली सेल वॉल है तो वो धुल जाता है, ठीक है, इसलिए वो कलरलेस रहते हैं। लेकिन ग्राम ने एक और काम किया, अभी उन्होंने और कंफर्म करने के लिए कि ये बैक्टीरिया जो हैं वो सही में, सो लास्ट एक और स्टेप स्टेप लिखेंगे हम, these bacteria were counter stain. तो नेक्स्ट स्टेप में फोर्थ और लास्ट स्टेप यहाँ लिख देती हूँ, दीज दोनों को, these bacteria were counter stain, counter stain फिर से, काउंटर स्टेन का मतलब होता है फिर से with Safranin, important है सैफ्रेनिन, और कार्बोल या एल्कलाइन कुछ भी लिखें, फुस्चिन, ये दोनों स्टेन है। ये रेडिश पिंकिश कलर के आपने सैफ्रेनिन लैब में देखा होगा ना, स्कूल में सुना होगा, वो कार्बोल फुस्चिन, फस्चिन बोलिए, इनसे स्टेन, इन दोनों या तो इससे या इससे, दोनों ही पिंकिश कलर के स्टेन है, तो इनको सबको फिर से, तो अगेन दो कैटेगरीज मिली। कौन सी कैटेगरीज मिली, मैं यहाँ पर स्लाइड में बना देती हूँ। एक तो पर्पल ही रहे, एक क्या रहे, पर्पल ही रहे, चाहे काउंटर स्टेन करने के बाद भी वो पर्पल ही रहे। और जो दूसरे थे जो ग्राम नेगेटिव मान रहे थे, जो कलरलेस थे, वो कौन से कलर के हो गए, जो कलरलेस थे वो कौन से कलर के हो गए, दे टुक रेडिश और पिंकिश कलर। तो इससे समझ में आ गया कि ग्राम का स्टेन तो उन्होंने नहीं लिया। ये रेड कलर के कौन से थे, वो वाले थे जो ग्राम नेगेटिव थे, ठीक है ना। और पर्पल कलर के कौन से वाले थे जिन्होंने स्टेन ले लिया था, वो क्या थे, ग्राम, ये और कंफर्म करने के लिए था, दे वर ग्राम पॉजिटिव, ये पर्पल वाले, ठीक है ना, या वायलेट वाले। सो, इस तरीके से और लास्ट में चेक कर लिया कि क्या जो कलरलेस थे वो कभी भी वायलेट स्टेन लेंगे, या ये वाला स्टेन क्यों, ये पर्पल वाले जो थे क्या वो दूस, दूसरे स्टेन ले सकते हैं, वो नहीं लेते, पर्पल ही रहे वो, ठीक है, वो रेड नहीं हुए। लेकिन जो कलरलेस थे उन्होंने ये नॉर्मल वाला स्टेन ले लिया। इसका मतलब you bacteria के ग्राम, क्रिश्चियन ग्राम ने बताया दो कैटेगरीज होती हैं, one which takes the stain crystal violet gram positive and one group which is does not is gram negative. और इसी हिसाब से हम you bacteria में बैक्टीरिया को पढ़ते हैं। फास्ट में सीक्वेंस इंपॉर्टेंट, ये उतार लीजिए, उतारते उतारते लर्न कर लीजिए। ग्राम स्टेनिंग आती है जेड जेड, ज़बरदस्त ज़रूरी। First step, stain the bacteria, smear बनाया, bacterial smear, stain the bacteria with crystal violet for how much time, thirty seconds के लिए धो दिया। हर बार you have to rinse with water five seconds ताकि एक्स्ट्रा स्टेन हो या कुछ हो वो धुल जाए। Then put potassium iodide fixing के लिए, this is this step is for fixing.
मतलब उसको स्टेन को एकदम अंदर स्टेन निकलेगा नहीं फिर बाहर। So put potassium iodide and iodine solution उसी के ऊपर, तो थर्टी सेकेंड्स के लिए, तो क्रिस्टल वायलेट और आयोडीन सोल्यूशन दोनों कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं और वो फास्ट हो जाता है कलर, वहीं पर चिपक जाता है, फिक्स हो जाता है on the wall of the bacteria. Bacteria were fixed with stain and all became, सारे वायलेट और पर्पल सारे हो जाएंगे स्टेज पे। फिर उसको पानी से धोया और फिर किससे वॉश किया, पचानवे परसेंट इथाइल अल्कोहल से, तो देखा कुछ कलरलेस रहेगा और कुछ में वो धुला भी नहीं, वो वायलेट ही रहे। So they were called as gram positive and others were gram negative. Now to counter और कंफर्म करने के लिए what did Gram did, these bacteria were counter stained with safranin और carbol fuchsin, again found purple purple ही रहे और जो कलरलेस थे उन्होंने ये स्टेन ले लिया। ये स्टेन जब ही तो लिया क्योंकि उनकी वॉल ने कौन सा कलर नहीं लिया था, पर्पल। तो they were gram negative and these were gram positive. This is gram staining. Ten seconds I will rub. जल्दी जल्दी सारे step wise, one two three four along with the diagram, along with the diagram. So I'll rub from here. Shape of the bacteria. Now morphology and shape of the bacteria. So we'll do all the morph, कितने कितने type के forms हैं, shapes हैं। Morphology कब कहते हैं word? बाहरी रूप रंग, आपका शेप साइज फॉर्म जब किसी भी चीज किसी भी ऑर्गेनिज्म का देखना हो तो उसको बोलते हैं मॉर्फोलॉजी। सो, सबसे पहले साइज, तो जो साइज होता है एक जनरल है, you bacteria के मेंबर्स का जो साइज है it ranges from two to ten micron meter, एक जनरल है। देख कुछ बहुत एक्सेप्शंस हैं, बहुत बड़े साइज के भी होते हैं, जैसे कि आ, आ, कुछ जो है वो seventy to eighty micron meter in length होते हैं। जैसे कि एक्सेप्शन है, मैं स्टार बना रही हूँ, सल्फर बैक्टीरिया बैजिएटोआ, बैजिएटोआ जो है सल्फर बैक्टीरिया है, उसका सेवेंटी टू एट्टी बड़ा होता है वो माइक्रोन मीटर। तो ऐसे एक्सेप्शंस आपको मिलेंगे जहां साइज बहुत बड़ा होता है। शेप के अब नेक्स्ट अपन देखते हैं शेप। तो बैक्टीरिया जो है वो बहुत सारे शेप्स में मिलता है। देखें कौन से कौन से शेप में, वो गोल हो सकते हैं, ठीक है, स्फेरिकल हो सकते हैं, उनको बोलते हैं कोकाई। क्या बोलते हैं? जब गोल होते हैं तो उनको बोलते हैं कोकाई। वो रॉड शेप्ड हो सकते हैं तो उनको बोलते हैं बैसिलाई। क्या बोलते हैं उनको? बैसिलाई। Then वो स्पाइरल शेप्ड हो सकते हैं तो उनको बोलते हैं स्पाइरिलम। वो कॉमा शेप्ड हो सकते हैं तो उनको बोलते हैं vibrio. So bacteria can have many shapes, can be comma shape, can be spiral shape, can be rod shape, can be spherical. और इसके अलावा भी मैं आपको बता देती हूँ, जैसे माई जैसे फंजाई का माइसीलियम होता है उस टाइप के भी होते हैं, तो माइसीलियल, ठीक है, माइसीलियम ऐसे धागेनुमा होते हैं, माइसीलियल होते हैं। और ये किस में मिलता है? वही बेजिएटोआ, जो सल्फर बैक्टीरिया मैंने बताया वो इस टाइप का होता है, माइसीलियल इस टाइप का, ठीक है। सो होते वो यूनिसेल्यूलर हैं लेकिन अलग अलग शेप फॉर्म कर सकते हैं। कुछ होते हैं स्टॉक्ड, स्टॉक होती है बैक्टीरिया, ये है उसकी स्टॉक है तो उनको बोलते हैं स्टॉक बैक्टीरिया को क्या बोलते हैं? कॉलोबैक्टर। स्टॉक बैक्टीरिया को क्या बोलते हैं? कॉलोबैक्टर। या फिर कुछ होते हैं बडेड, ये बैक्टीरिया है उसकी बड्स निकली हैं। So every type is form, every type of form is present, found, budded. So bacteria के कॉमन टाइप्स ये चार हैं और ध्यान रखिएगा ये एक दो तीन चार एन सी ई आर टी में डायग्राम दिए हैं, क्वेश्चन आता है। Don't ignore the even the smallest diagram also, छोटा सा छोटा डायग्राम भी। अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, बच्चे कंफ्यूज होते हैं, वो Neet में भी पूछते हैं। देखो बैसिलाई के जहाँ दिए एन सी ई आर टी में, वहाँ पर ऐसा डायग्राम, बैसिलाई तो रॉड शेप्ड है पर कई जगह ऐसा स्पून जैसा स्ट्रक्चर भी दिखता है, तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं ये क्या है, ये तो रॉड जैसा नहीं दिख रहा है, जबकि होते वो बैसिलाई हैं। ध्यान रखना, ये इस ऐसा स्ट्रक्चर कब दिखता है, when they form, जब जब भी बैक्टीरिया में स्पोर फॉर्मेशन होता है। सो एंडोस्पोर, ये मैं आपको बताऊंगी, एंडोस्पोर जब स्पोर्स फॉर्मेशन होता है तो वही बैसिला ऐसे दिखने लगते हैं, तो वो डायग्राम दिया हुआ है, but it is shape wise it is bacillus या बैसिलाई या प्लूरल, लेकिन एंडोस्पोर फॉर्मेशन, ठीक है। तो स्टॉक बैक्टीरिया हो गए, बडेड, ये रेयर फॉर्म्स है, कॉमन फॉर्म्स ये चारों है, स्पाइरिलम, विब्रियो एंड ऑल, ठीक है। उस पर मुझे एक बात याद आई, children those who have registered आप लोगों में इसे जल्दी रजिस्ट्रेशन कराइए। जो रजिस्टर्ड बच्चे हैं उनको मैं बता रही हूँ, बायो में आपको इस बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन की बेहतरीन एक्सीलेंट शीट आपको उसमें, if you are giving NEET or class exam or any other, you will get each and every, जो मैं बोल रही each and everything exclusive sheets uh, from the class. आप जब भी रजिस्ट्रेशन कराने जाएं you can ask, वहाँ आपको शीट मैंने रख दी है, आपको बाकायदा सभी चैप्टर्स की एक्सक्लूसिव शीट मिलेंगी, बायोलॉजिकल की भी पहले ले लीजिए, जल्दी रजिस्ट्रेशन कराइए, वो शीट में आपको बहुत आराम हो जाएगा। तो जब मैं पढ़ाऊँ तो जस्ट ओपन the sheet, तो आपका वो टाइम बचेगा। You write only something extra और drawing, everything is there in the sheet. So just go to the अलग अलग टाइम पे जाइए, आप आप फ़ोन पे बात कर लीजिए और शीट अपनी ले आइए और रजिस्ट्रेशन करा के शीट। प्लस you आपको हर कुछ दिन में I have prepared test, वो भी ऐसे अच्छे क्विज क्विजेज और टेस्ट हैं, वो सब भी आपको मिलेंगे, नोट्स मिलेंगे। एंड वन मोर थिंग, आपको इस चैप्टर से रिलेटेड हर क्लास के बाद डायग्राम्स डाले, जैसे आज मैंने ये पढ़ाया उससे रिलेटेड डायग्राम्स हैं, not from book, hand made diagram आपको विथ लेबल और भी एक्स्ट्रा नॉलेज वाले, जैसे आपको ये ग्राम स्टेनिंग का पूरा स्कीमेटिक चार्ट जो है वो डाल दिया जाएगा on your app, the children who are registered. Okay, so get yourself registered. Now this this was the shape. So shape में ये जो चार टाइप हैं, cocci, bacilli, spirillum and vibrio, इनके भी अलग अलग फॉर्म्स हैं। जैसे एंड टर्म्स इंपॉर्टेंट हैं, आते हैं, जैसे गोल वाले स्फेरिकल शेप वाले हैं कोकाई, उनको क्या बोलते हैं? कोकाई। तो कितने टाइप के मिलते हैं? दो एक साथ, उनको बोलते हैं, उनको क्या बोलते हैं? डिप्लो कोकाई, ठीक है। फिर एक साथ एक स्ट्रिप में उनको बोलते हैं स्ट्रेप्टोकोकाई। क्वेश्चन आता है, एक स्ट्रिप में दो हैं डिप्लोकोकाई, एक है तो monococcus, one spherical, two diplo, ये मिलते हैं इन फॉर्म्स में स्ट्रेप्टोकोकाई। अच्छा, if they are in cluster, ऐसे गुच्छे में जैसे हैं, हैं स्फेरिकल शेप में लेकिन गुच्छे में हैं, तो उनको बोलते हैं स्टेफाइलोकोकाई। क्या बोलते हैं उनको? स्टेफाइलोकोकाई। और अगर वो बिल्कुल क्यूब फॉर्म में हैं, अगर कैसे अरेंज हैं, बिल्कुल क्यूब फॉर्म में अरेंज हैं, जैसे यानी ऐसे एक क्यूब के फॉर्म में अरेंज्ड हैं, अगर वो हैं स्फेरिकली तो उनको बोलते हैं सारसीने। मैं रिपीट करती हूँ, अगर स्फेरिकल हैं और अकेले हैं मोनोकॉकस, दो दो साथ में हैं डिप्लोकोकाई, एक स्ट्रिप में है स्ट्रेप्टोकोकाई, क्लस्टर में है, गुच्छे में है स्टेफाइलोकोकाई, और अगर क्यूब के फॉर्म में अरेंज हैं तो सार्सिने। टर्म्स इंपॉर्टेंट है, तो इन फॉर्म्स में ये मिलते हैं, इन डिफरेंट मॉर्फोलॉजिकल फॉर्म्स में ये मिलते हैं। सपोज बैसिलाई हैं तो बैसिलाई कैसे मिलेंगे? बैसिलाई जो है वो ऐसे मिलेंगे, देखिए ये तो बैसिलस एक हो गया, ये डिप्लोबैसिलाई हो गया। सो कैसे मिलेंगे? डिप्लो बैसिलाई, ठीक है। फिर स्ट्रेप्टोबैसिलाई एक स्ट्रिप में है, ठीक है, और कई कई बार ऐसे ढेर में भी मिलते हैं तो उसको बोलते हैं पैलिसेड। सो रॉड फॉर्म्स के ये शेप हैं, एक होगा तो बैसिलस, डिप्लोबैसिलाई दो, स्ट्रेप्टोबैसिलाई एंड एक ढेर में है तो तो बैसिलाई और स्फेरिकल के बहुत सारे फॉर्म्स हैं। स्पाइरिलम स्पाइरल शेप्ड है और विब्रियो कॉमा शेप्ड है। तो ये सब मॉर्फोलॉजी में टेन सेकेंड्स आप इसको फटाफट वो करिए। Should I rub? Now the I, I will give you the detail of bacteria and we will enter the bacteria from outside to inside. तो मैं एक जनरल आपको बता रही हूँ, अंदर अपन बाद में जाएंगे, एक जनरल बैक्टीरिया बता रही हूँ ड्रॉ करके क्या होता है। उसकी होती है all eubacteria have cell wall, remember all have cell wall, it's must, all bacteria, eubacteria have cell wall, and this blue colored is the cell wall and red color से मैंने बनाई है मेम्ब्रेन, ठीक है। एंड यहाँ पर अंदर क्या है, साइटोप्लाज्म। हम बाहर से अंदर जा रहे हैं तो मैं आपको कुछ अपेंडेजेस, कुछ स्ट्रक्चर्स बता रही हूँ जो कि बैक्टीरिया पे बाहर की externally they arise from the bacteria and you must know them well.
ठीक है, so these are few structures which arise from the bacteria. Now I have made three structures which are arising from the outer side of the bacteria. Remember, these small ones and many in number, they are called as fimbriae. What are they called? Fimbriae. Okay, they are many. Now these black structures which are a little bit larger than these, longer than these fimbriae and are hollow, they are called sex pili. What are they called? Sex pili. Pili or fimbriae, or we can call them normal pili. ठीक है, these long ones sex pili or F pili, कुछ भी बोले. One or few long structure maybe these are flagellum. One is flagellum, many are flagella. So these appendages, we will be doing these appendages in detail. हम पहले करेंगे flagellum. Now this structure is meant for what? It is meant for motility. So flagellum, it is meant for motility, मतलब movement. काई के लिए है? It is meant for movement, motility. It is a hollow structure, hollow and made up of which protein? Made up of, question आता है, uh, flagellin, flagellin protein. And flagellin protein जो है उसके मोनोमर्स कैसे लगे हैं? फोर प्लस फोर के मोनोमर्स लगे हैं, मैं ड्रॉ करके बताऊंगी। Arise from from basal body और ब्लेफेरोप्लास्ट, कुछ भी बोलिए, इंपॉर्टेंट है। कहाँ से अराइज हो रहे हैं? बेसल बॉडी और ब्लेफेरोप्लास्ट, वो मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। Consist of Filament, hook and basal body. तो जो फ्लैजिला है वो उसके बारे में सब बातें लिखी हैं, कैसा है you bacteria का। If it is one it is called as flagellum, many called as flagella. Because I have drawn one, it is used for movement by the bacteria. Then it's hollow, अंदर से खोखला है, made up of which protein, flagellin और मोनोमर्स। तो मैं यहीं पर आपको बताती हूँ कैसे मोनोमर्स एट रहेंगे। मैं ये now all monomers are made up of which protein, flagellin. हो गए चार चार। अब ये पूरे ऐसे लंबाई में लगे, ये हॉलो है तो ये इस टाइप का दिखता है, ठीक है। और ये कैसे अरेंज्ड है, ये सारे ऐसे अरेंज रहेंगे। वो अपन को सामने से कैसे दिखेंगे, इस टाइप से दिखेंगे, है ना, ऐसे। तो ये पूरा इस तरीके से स्पाइरली अरेंज मोनोमर्स रहते हैं। और ऊपर से देखेंगे तो one two three four, one two three four, four plus four monomers काय के फ्लैजिलिन। तीन पार्ट हैं। अच्छा, तीन पार्ट और देखते हैं। तो मैं ये यहाँ से सेक्शन काटती हूँ, मतलब ये कहाँ से अराइज हो रहा है, साइटोप्लाज्म से, अंदर से, डायरेक्ट अंदर से हो रहा है, बाहर से नहीं हो रहा है फ्लैजिलम। सो वो अंदर वाला पोर्शन, तो पहले तो मैं एक सेल वॉल बनाऊंगी, ठीक है, और फिर मैं बनाऊंगी सेल मेम्ब्रेन। रेड कलर की है ना ये मेम्ब्रेन, इसको एनलार्ज कर दिया। ये क्या है, रेड मेम्ब्रेन है, सेल मेम्ब्रेन है। और ये क्या है, ये सेल वॉल है। क्लियर है आप लोगों को? So this is the cell wall with blue and with red it is the cell membrane. Clear है? सेल मेम्ब्रेन है। Now what happens is the how this flagellum is arranged. So it is arranged like this. One ring, two ring, a rod, again one ring, rod, two ring. This portion is the, this whole portion is the basal body.
क्या बोलते हैं इसको? Basal body. क्या बोलेंगे इसको? Basal body. और ये एल रिंग कहलाती है, नाम है। ये पी रिंग है, ये Neet में आ सकता है इसलिए मैं डिटेल दे रही हूँ। ये एस रिंग है, प्लेट्स हैं ये, और ये एम प्लेट है या रिंग, कुछ भी बोलिए। ओके, तो two rings are on in embedded in the cell membrane, two in the, and this is a rod. Now this rod will extend and form a hook. So इसके ये रॉड एक्सटेंड होता है, हॉलो है और आगे फिलामेंट है, ये वाला जो मैंने रेड कलर का बनाया, तो उसके ऊपर क्या है, it's there is a hook, curved hook. तो ये पोर्शन क्या है, it is a curved, ये हुक है सिर्फ ये वाला portion, and this is the filament. Clear है? तो मैंने क्या लिखवाया है, consist of filament, that is the hollow long portion which is which helps in movement of the bacteria, then the hook portion, and this is the basal body which has four plates or rings, L, P in the cell wall, S and M embedded in the cell membrane, and the whole structure is the basal body. और ये rod shaped, यहाँ से curve, उतना part hook, और सब कुछ अंदर प्रोटोप्लाज्म से। अब क्या होता है, ये जो प्लेट्स हैं ये रोटेट होती हैं, जब ये रोटेट होती हैं तब ये फ्लैजिला को मूव करती हैं, तो फ्लैजिला ऐसे मूव होता है और उससे बैक्टीरिया मूव होते हैं, मोटाइल मोटिलिटी मिलती है बैक्टीरिया। क्लियर है? Just copy it down the way I have given. Made up of monomers, all are made up of single type of flagellin protein, and flagellin protein is a contractile protein which contracts and the uh, and the bacteria moves. मैं आपको ये इसलिए बता रही हूँ कि आपको एक प्रोकैरियोट फ्लैजिलम और यूकैरियोट फ्लैजिलम में डिफरेंस आएगा। जब मैं एक यूकैरियोट्स में भी फ्लैजिला पाए जाते हैं उसका डिफरेंस बताऊंगी तो समझ में आ जाएगा। इसलिए ये बहुत अच्छे से लिखिए पढ़ पढ़ के कि क्या है। Now should I rub? Now according to how many flagella are present, ये भी टर्म्स इंपॉर्टेंट है, even in NEET they ask. So how many, and remember, don't worry, the registered children, they will get everything in their notes. Okay, so now the uh, according to how many flagellum, single or many, on which side, इसके ऊपर बहुत सारे टाइप्स हैं और वो टाइप्स हम, सो फ्लैजिलेशन, This is also important. हाँ, सब टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं। Flagella, N C E R T has I think only given the name. And remember in N C E R T the gram staining is given in cell, chapter cell as unit of life. But वो यहाँ भी पूछ सकते हैं, वहाँ कोर्स में तो है ही पूरा। सो, आएगा फ्लैजिलेशन। तो first I will draw. Now these are the following types. This is a rod shaped bacteria, उसमें मैंने आपको ये बताया। Now this first one, क्या इसके आसपास सेल वॉल पे कोई अपेंडेज है, फ्लैजिला है? नहीं है। सो, ए मैंने आपको पहले भी बताया है, ए वर्ड is नहीं, ए ट्राई कस, ट्राइकोम यानी hair like structure, so it is atrichous. क्या है वो? ए ट्राइकस। नेक्स्ट, एक फ्लैजिलम है, क्या है? Only single flagellum on one side, so it is monotrichous. क्या बोलते हैं उसको? मोनोट्राइकस। दोनों तरफ है, बोथ साइड, एक एक, एम्फीट्राइकस। ठीक है, अगर बैक्टीरिया के एक साइड है और गुच्छे में है, टफ्ट में है एक साइड, तो लोफो ट्राइकस। अगर दोनों साइड टफ्ट में है, गुच्छे में, एक एक नहीं, गुच्छे में एक एक होगा तो amphi, sorry sorry lopho is one side नहीं, दोनों साइड, ये है सिफेलो, सिफेलोट्राइकस, एंड दोनों साइड है तो लोफो। ठीक है, और पूरे चारों तरफ है तो पेरी।
ये different type of flagellation important है। I will put Z Z why because term meaning आता है, eleventh में भी आता है और इसके एग्जाम्पल्स भी आते हैं which I will give you. Atrichous मतलब फ्लैजेला है ही नहीं, मोनोट्राइकस फ्लैजेला एक तरफ एक ही है, एम्फी मतलब बोथ दोनों तरफ हैं, और एक तरफ अगर टफ्ट में है तो that is cephalotrichous, दोनों तरफ टफ्ट में है तो it is lophotrichous, और चारों तरफ हैं तो it is peritrichous. ये सब टाइप्स आपको बाय हार्ट टर्म्स लर्न होने चाहिए। कुछ में तो नाम में ही मीनिंग है, एम्फी मतलब बोथ साइडेड, मोनो मतलब एक, ए मतलब नहीं, बस लर्न। सिफेलो मतलब होता है हेड की तरफ, सेफेलोट्राइकस। लोफो टफ्ट में है और दोनों तरफ है, और पेरी वर्ड का मतलब ही होता है, पेरी मतलब चारों तरफ, पेरीफेरी किनारे, चारों किनारे, सब किनारों पे, तो पेरीट्राइकस। तो जल्दी से लिखिए ये सारे पेरीट्राइकस। मैं कुछ एग्जाम्पल्स आपको बता देती हूँ एक एक। जैसे मोनोट्राइकस का है विब्रियो, विब्रियो कॉलरा, ठीक है। कौन सा ए ट्राइकस का क्या है? विब्रियो, सॉरी मोनो का है, ए का नहीं, ए का नहीं, ये मोनो का है। ओके, मोनोट्राइकस का है विब्रियो कॉलरे, लिखा, मोनोट्राइकस का है विब्रियो कॉलरे। एम्फीट्राइकस का है नाइट्रोसोमोनास, कौन सा है एम्फी का? नाइट्रोसोमोनास। ए ट्राइकस का लिखें लैक्टोबैसिलस। ए ट्राइकस का क्या है? लैक्टोबैसिलस। मोनो का है विब्रियो कॉलरे, एम्फी का है नाइट्रोसोमोनास, और आ, लोफो का है, लोफोट्राइकस का है स्पाइरिलम, स्पाइरिलम। पेरी का है ई कोलाई, इस्चरीचिया कोलाई। पेरी का क्या है? इस्चरीचिया कोलाई। और इसका है सूडो, सेफेलो का है सूडोमोनास।
So these are the few examples and आपको जल्दी से उतारिए, जल्दी से ये उतार के सारे एग्जाम्पल्स शीट में दिए हैं, लेकिन this is important. So you have to do the flagellation, you have to learn the flagellation part also, ठीक है, you have to learn the flagellation part. Atrichous, Lactobacillus, monotrichous, Vibrio cholera, amphitrichous, Nitrosomonas, Cephalotrichous, Pseudomonas, Spirillum type के कई बैक्टीरिया, स्पाइरिलम, लोफोट्राइकस एंड पेरीट्राइकस तो बहुत कॉमन है। एस्चेरिचिया कोलाई, ई कोलाई बहुत कॉमन बैक्टीरिया है, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स में और बहुत बार मैं उसका नाम लूँगी। और इन सब का भी लेंगे तो धीरे धीरे करके आपको आ जाएगा। Don't worry how to learn, because in bio you have number of terms and names to learn. So वो बार बार जब आते हैं तो you learn. ये जैसे नाइट्रोजन साइकिल में आएगा, ये जब हम डिजीज पढ़ेंगे विब्रियो कॉलरा, तो ऐसे लर्न हो जाते हैं कुछ कॉमन। ये भी इसकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस पढ़ेंगे तो these are the few common ones and the type of flagellation. So we have done what the shapes, cocci, bacilli, that is rod shaped, spherical shape, then spirillum, spiral shaped and comma shape, all the shapes and उसके भी टाइप्स टर्म्स कर चुके हैं। We have done flagellation in bacteria, we have done very important gram staining, gram positive and gram negative. Now one more thing, this is, I had told you the two more appendages are found on the on the cell wall. अभी मैंने ड्रॉ किया था, तो ड्रॉ करके ये याद आया आपको, छोटे छोटे वाले उनको क्या कह रहे थे, फिम्ब्रिए या और कुछ बड़े वाले थे हॉलो, वो ज़्यादा नहीं थे। So these were called as sex pili and these are called as fimbriae और पिलाई। अब क्या फर्क है, पिलाई जो हैं, चाहे वो सेक्स पिलाए हो चाहे फिम्ब्रिए कॉमन पिलाए हो, both are not meant for motility but for adherence, चिपकने के लिए। So they are used for fixation to the host. Host की हमारे अंदर इंटेस्टाइन में है, हमारे माउथ में, तो हमारी सेल से चिपकने के लिए, अडहेयर, वो अडहेयर होने के लिए क्या है, these are the fimbriae. So they are, वो बैक्टीरिया को कभी मोटिलिटी में हेल्प नहीं करते। Made up of made up of Pilin protein, pilin protein किस प्रोटीन के बने? Pilin protein. And this protein is non contract non contract contract करते ही नहीं क्योंकि मूवमेंट में हेल्प कर ही नहीं रहा, कॉन्ट्रैक्टाइल, ठीक है। They are many in number, in number कौन से वाले? सिंपल पिलाई या फिम्ब्रिए, मेनी इन नंबर, जबकि जो सेक्स पिलाए हैं जो few in number and hollow, and hollow, they are tube. Now I will tell you what why these special pili are कम होते हैं और खोखले होते हैं। ये जिन बैक्टीरिया में पाए जाते हैं ये sex pili, they are usually male, considered as male. Bacteria में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बहुत ऑब्वियस नहीं है, बहुत अच्छे से नहीं होता, लेकिन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के टाइप्स हैं जो मैं आपको कराऊंगी, ट्रांसडक्शन, कॉन्जुगेशन। तो एक टाइप सेक्सुअल रिप्रोडक्शन मतलब एक से दूसरे में कुछ जाना। सो, जब भी कुछ चीज़ पास होती है तो इन ट्यूब से पास होती है to the female bacteria, female वाले को, मेल उसको कंसिडर करते हैं जो देता है। इसीलिए ये पिलाए, सेक्स पिलाए पाए जाते हैं, ये इससे अटैच हो जाते हैं फीमेल से और इनके ट्यूब में से ये चीज़ चली जाती है। सो सेक्स इन कॉन्जुगेशन, ये स्पेशल पिलाए इनमें पाए जाते हैं, they are considered as male, ठीक है। या इसलिए इनको क्या बोला गया है, एफ पिलाए भी, फर्टिलिटी, क्योंकि फर्टिलिटी में हेल्प करते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, एफ पिलाए। क्लियर है? ये और डिटेल में बताऊंगी मैं आपको। नाउ वो डिफरेंस पूछ सकते हैं, what is the difference between fimbriae मतलब normal pili and sex pili. तो मैं आपको यही डिफरेंस बता देती हूँ। देखो, normal pili many in number, sex pili few in number, three four five at the most, not more than that. Then they are longer, they are shorter, they are hollow, they are not hollow, these are hollow structures. They are used for adherence, for fixing to the host wall, and they normally pathogenic bacteria जो बीमारी करते हैं उनमें पाए जाते हैं, क्योंकि adhere करने के लिए कुछ चाहिए। And this sex pili, these are considered as male, they are used for, they are hollow, so they are used for passing the genetic material from The male bacteria to the female during conjugation. So ये डिफरेंसेस आप लिख सकते हैं अगर आए तो। Between fimbriae and sex pili दोनों ही टाइप पिलाए हैं, अपेंडेजेस हैं। तो we have done all the appendages. हमने बोला था मैं बाहर से अंदर जाऊंगी, अब अपन नेक्स्ट क्लास में करेंगे सेल वॉल, सेल मेम्ब्रेन, फिर अंदर देखेंगे क्या क्या है। इस तरीके से बैक्टीरिया को डिटेल हम उसके अंदर तक जाके देखेंगे, बाहर से अंदर की क्या क्या चीज़ें हैं सीक्वेंस में। यहाँ तक क्लियर है? यहाँ तक रिवाइज करिएगा और जल्दी से जाके जब आपको समय मिले फ़ोन करके शीट ले आइए बायोलॉजिकल, सो बहुत आसान हो जाएगा। The registered one register कराइए और शीट ले जाइए, you will find the difference कि आपको कितना फ़र्क पड़ेगा। So just do that. Thank you.